हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, मैं राजकुमारी, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज मैंने सुबह सुबह मॉर्निंग में काम करने लगी हूँ और मेरी जो मिट्टी है पीछे आप देख लीजिए, पूरी मिट्टी की मैंने खुदाई करी है, पत्थर वगैरह निकाल दिए हैं और बीज वगैरह मैंने काफ़ी सारा डाल दिया और इधर है ना जो कुछ बेल वाली सब्जियों के भी डालूँगी। तो ये मिट्टी बिल्कुल है ना जो पत्थर वगैरह है तो सारे पत्थर निकाल दिए हैं, दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, सुबह मॉर्निंग से लगी हुई थी मैं और बीच में आपको क्लिप लगा दूँगी मैंने कैसे कैसे किया है, इसको सफाई की है और एक बार इसकी खुदाई वुदाई भी करनी है। ये देखिए फावड़ा रखा हुआ है मेरे पास, ये देखिए। बस पहली बार पहली बार मैं यहाँ पर सब्जी लगाने जा रही हूँ। खरपतवार इतनी हो गई थी कि मुझे इसकी खरपतवार को भी हटाना था और मिट्टी में जो कंकर पत्थर है उनको भी सारे हटा दिया है मैंने। ये देख लीजिए और बिल्कुल रेडी कर दी है। हल्की हल्की बूंदें आने लग गई है और मक्का के थोड़े बहुत बीज इधर डाल दिए हैं, लौकी गिलके डाल दिए हैं। और फ्रेंड्स क्या है कि मेरे थोड़े से ना जो नेट की प्रॉब्लम आ रही थी जो मैंने वीडियो नहीं डाल पाई। और अभी है ना फ़िलहाल जो परसलिन वगैरह है जिनमें फूल आ चुके हैं क्योंकि अच्छे से खाद वाद डाला था मैंने, तो अब अच्छे से फ्लावरिंग हो रही दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स परसलिन में काफ़ी अच्छी कलियाँ बनने लगी है। ये देखिए मॉसरोज है इसमें भी, ये देखिए काफ़ी सारे फूल खिले हुए हैं। उधर दिखाती हूँ फ्रेंड्स, आपको दिखाती हूँ थोड़ा सा। ये देखिए ढेर सारे फूल खिले हुए हैं और उधर भी फ्रेंड्स मैंने लौकी गिलकी के बीज डाल दिए हैं, ये देखिए। और ये है मेरा है ना जो गुड़हल का है, तो इसी में ये हो रहा है। और ये चारों तरफ जो घास हो रहा है इसको फ्रेंड्स थोड़ा अलग करूँगी, पर अभी नहीं करूँगी क्योंकि इनमें कलियाँ बनने लग गई हैं। और ये देखिए पर्पल हार्ट है, ये भी अच्छे से है ना ग्रो हो चुका है, ये देखिए। और जो एलोवेरा लगाया था ये सारा हरा हो चुका है अब, ये देखिए, ये देखिए। और ये शहतूत का पेड़ है, ये भी सही है। और ये देखिए बाजरा डाला था चिड़ियाओं को, तो ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो गाय वाय को डाल दूँगी मैं। इधर देखिए मैंने मक्का के बीज वगैरह डाले हुए हैं, अभी देखिए अंकुरित हो जाएंगे। और ये कटिंग लगाई थी तो देखिए फ्रेंड्स एक दो कटिंग तो लग चुकी है, ये देखिए। और फ्रेंड्स नया गार्डन बन रहा है तो थोड़ी परिश्रम मुझे ज़्यादा करना पड़ रहा है। तो इधर दिखाती हूँ मेरे मोगरे में नया फूल खिल चुका है। देखिए फ्रेंड्स परसलिन में ये पिंक वाला कलर ही निकल कर आया अभी फ़िलहाल काफ़ी घना हो चुका है ये। और इधर है फ्रेंड्स मैंने जो बीज डाल दिए हैं, जैसे अंकुरित होंगे मैं आपको दिखा दूँगी। और ये देखिए ये बाजरा है, चिड़ियाओं को डाला था तो वो उग चुका है। और अब आपको दिखाती हूँ मेरे मोगरे में कली बन चुकी है और इसमें फ्लावर आ चुका है, ये देख लीजिए। और ये देखिए सारे एलोवेरा वगैरह सब अच्छे हो चुके हैं। ये बैंगन के पौधे हैं, ये भी हरे हो गए हैं पूरे, ये देखिए। तो इनके अंदर से जो घास वगैरह वो हटा दूंगी मैं जी। अब जाके ये पौधों को अच्छे से जान आई है। ये गुड़हल का है तो फ्रेंड्स ये घास वगैरह है जिसको मैं गुड़ाई वुड़ाई करके अच्छे से कर दूंगी। और ये देखिए मेरा चांदनी का ये भी अच्छे चलने लग गया है अब। भिंडी के मैंने डाल दिए हैं, गिलकी के डाल दिए, लौकी के डाल दिए हैं और फ्रेंड्स नेट की वजह से मैंने थोड़ा नहीं कर पाई, अब नेट मेरे पास आ चुका है तो आपको दिखा फ्रेंड्स थोड़े थोड़े बड़े हो जाएँगे तो इनको मैं शिफ्ट कर दूँगी। अभी फ़िलहाल मैंने एक जगह डाल दिए थे और ये देखिए नींबू का अब जाके हरा भरा हो चुका है ये। इधर है जो चंपा का है, ये भी चल रहा है, बोगनविलिया है। ये देखिए सारे पौधे अच्छे चल रहे हैं। इधर है आपको दिखाते हूँ मेरा बेलपत्र का। बेलपत्र का भी काफ़ी अच्छा हो चुका है। ये देखिए और उधर उधर सारे भिंडी के हैं। और फ्रेंड्स दिखाती हूँ बीच में आपको। और थोड़ा सा जूम करते हैं कैमरे को। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने कटिंग लगाई थी, इसका नाम मुझे आता नहीं है फ्रेंड्स, पर काफ़ी अच्छे से लग चुकी है, काफ़ी फैल जाएगी अब ये। इसकी कटिंग इसी तरीके से लग जाती है, ये देख लीजिए। तो यही है कि फ्रेंड्स बारिश का इंतज़ार था। और ये देखिए गुड़े, ये कनेर का इसमें फ्लावर आएंगे। ये चांदनी का देख लीजिए, अब जाके मेरे चांदनी का पौधा हरा भरा हुआ है, क्योंकि भीषण गर्मी की वजह से फ्रेंड्स सारे ही पौधे बिल्कुल वैसे हो गए थे। ये देखिए गुलाब के अंदर भी है ना जो कलियाँ कलियाँ मतलब पत्तियाँ निकलने लग गई है, अब जाके ये हरा हो गया है। और फ्रेंड्स इनको जीवित रखने के लिए मैंने खूब सारा पानी डालती रही। और ये देखिए बैंगन के अंदर है ना जो फ्लावर आने लग गए हैं, तो कुछ ही दिनों में बैंगन की फ्रूटिंग भी देखने को मिलेगी आपको। ये देख लीजिए, ये चंपा का है, अच्छा वाला चल रहा है। बोगनविलिया है फ्रेंड्स, बारिश भी कुछ भी नहीं है। ये देखिए, और ये देखिए फ्रेंड्स मैंने अरबी भी डाली थी, तो अरबी अंकुरित होने में थोड़ा टाइम लगेगा। अरबी के देखिए, अरबी के पत्तों की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। और दो प्रकार से अरबी ले सकते हैं, गांठ के तौर पे भी ले सकते हैं और ऐसे भी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे अंकुरित होगी मैं आपको सारा अपडेट दे दूँगी। ये देख लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने कैमरा जूम कर रखा है। और ये मिर्ची के पौधे हैं बीच में, ये जल चुके हैं, इनको हटा दूँगी मैं। बीच में कोई बेल वगैरह है जो अच्छे से, यहाँ पे थोड़ी बहुत मिट्टी भी डालनी पड़ेगी मुझे। और ये देख लीजिए। ये फ्रेंड्स और बीज डाल दिया और आज और मैंने भिगो दिए हैं, रात को भिगो दिए हैं, तो उनको भी लगाऊंगी मैं। तो भिगो के बीज लगाते हैं तो फ्रेंड्स जल्दी से है ना जो अच्छे ग्रो हो जाते हैं। और ये दिखाते हैं इसमें है ना जो फ्रेंड्स लौकी के भी हैं, चोला फली है और इधर से गंवार भी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने इनको ना जो भिगो दिया है। और बारिश आते ही ना मेरे अंदर के पौधे भी खिल चुके हैं, क्योंकि इस साल इतनी भीषण गर्मी थी कि पौधे बेचारे क्या करते हैं। जी मनी प्लांट वापिस से है ना जो चलने लग गई है। ये सिंगोनियम है, ये एलोवेरा है, ये देखिए, ये देखिए। और ये भी है ना जो ये भी चलने लग गया है फ्रेंड्स, इसको हटा दूंगी मैं। ये देखिए ख़राब हो गया है, ये देखिए। तो देखिए फ्रेंड्स जो बीज गला है उनको यहाँ पर डालूंगी, यहाँ पर बोऊंगी उनको। तो मिट्टी को बिल्कुल समतल कर देती हूँ, ये देखिए। और इसके अंदर अब है ना जो ये देखिए खाद है, तो ये खाद को मैं इसमें मिलाने वाली हूँ।
तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और मैंने ना जो बीज मैंने आपको शाम को दिखा दिए थे, भिगो दिए थे, एक दिन पूरा भीग चुके हैं। और आगे का जो अपडेट है मैंने जो आपको बताया था, मैंने और बीज डाले हैं तो उनको भी दिखाऊँगी मैं। फ़िलहाल मिट्टी मैंने सारी है ना अच्छे से कर ली है, दिखाती हूँ आपको। फ्रेंड्स, इसमें गोबर की खाद डाल रखी है, एक गाय की गोबर की है, एक मेंगनी है, बकरी की जो है वो बहुत अच्छी खाद होती है, देसी खाद है, इसमें कोई मैंने केमिकल वाली खाद नहीं मिला रही हूँ। और ये देखिए इतने सारे कंकर पत्थर निकले वो निकाल दिए, बिल्कुल मिट्टी को भुरभुरी कर दिया है। और ये देखिए इधर की तरफ फ्रेंड्स मैंने धूप अच्छे से मिलेगी, सुबह मॉर्निंग की शाम तक मिलेगी धूप, तो इसलिए क्या है कि यहाँ पर लगा रही हूँ। और ये देखिए बीज सारे मैंने ना जो भिगो दिए थे, तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स मैंने जो लौकी वाले बीज है वो डालूँगी। तो ये देखिए ऐसे डालना है इसको, ये देखिए, ये देखिए। और बीज हमेशा ना ज़्यादा डालना चाहिए, देखते हैं कौन कौन से अंकुरित होते हैं। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस बार है ना जो मेरे पास में अपनी खुद की ज़मीन मिल चुकी है, तो मैं इस बार ढेर सारे तो लौकी है, गिलकी है, सारी जो वेजिटेबल जो बारिश में लगाई जाती है उनके सारे बीज मैं डालती जा रही हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है चोला फली, ये है सेम की सेम का बीज है, तो सेम की भी है ना मैं कई सारे बीज डालूँगी। और मेरा काफ़ी बड़ा स्पेस है यहाँ के अंदर, और इस ज़मीन के लिए मुझे मैंने काफ़ी काफ़ी मेहनत करी है मैंने, तब जाके मुझे ये ज़मीन मिली है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा आप ना वेट करना पड़ेगा, आपको अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी। और देखिए ये बीन्स है, जो चोले चोले की फली होती है वो है, अच्छे वाले हैं। तो फ्रेंड्स जैसे बीज आता जा रहा है मेरे पास में, तो मैं जैसे बीज डालती जा रही हूँ। और मिट्टी क्या है कि फ्रेंड्स पहली बार मैं इसके अंदर जो सब्जियाँ वगैरह डालने जा रही हूँ, तो मुझे क्या है कि थोड़ी सी मेहनत भी एक्स्ट्रा करनी पड़ रही है, क्योंकि मिट्टी के अंदर थोड़े पत्थर वगैरह है, तो पत्थरों को निकालना भी होता है, मिट्टी बिल्कुल भुरभुरी बनानी पड़ती है, उसके अंदर खाद मिक्स करना पड़ता है, जगह चॉइस करना पड़ता है कहाँ से क्या करना है, तो वो सारी चीज़ें मैं जो करती जा रही हूँ। और मैं फ़िलहाल अकेली हूँ, मुझे कोई सपोर्ट करने वाला है नहीं है फ्रेंड्स। तो यही है कि मेहनत कर रही हूँ फ्रेंड्स। आप लोगों को अगर मेरा थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और देखिए फ्रेंड्स ऐसे पानी डालेंगे, मिट्टी बिल्कुल गीली हुई है और बीज को अच्छे से दबा दिया है, ये देख लीजिए।
और देखिए फ्रेंड्स, थोड़ी देर पहले ना जो अच्छी खासी बरसात हुई है और बारिश के पानी पानी में बहुत ही अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन होता है और उससे क्या होता है फ्रेंड्स, जो बारिश में जो फ़सल बोई जाती है उसमें ज़्यादा खाद की आवश्यकता नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, दो दिन पहले मैंने ना जो मक्का, चोले चोले की फली, इनके कुछ बीज डाले थे तो वो देखिए फ्रेंड्स ग्रो हो चुके हैं और अभी फास्ट जल्दी से ग्रो होते हैं क्योंकि उमस भी ज़्यादा रहती है गर्मी में और पानी भी थोड़ा अच्छा रहता है। तो देखिए सारे बीज निकल चुके हैं और पास पास है फ्रेंड्स जो हेल्दी पौधा होगा वो मैं रख लूँगी। तो ये देख लीजिए। और थोड़े दिन में फ्रेंड्स देखो अभी अभी नया गार्डन बन रहा है तो थोड़ा टाइम लगेगा। और ये लौकी के डाले हैं फ्रेंड्स, वो लौकी के थोड़ा क्या बड़ा बीज होता है तो थोड़ा मोटा होता है तो उसको एक दो चार दिन लग जाएँगे। तो मैं जैसे निकलेंगे आपको आगे का अपडेट ज़रूर दूँगी। तो ये देखिए मेरा खेत जैसा ही है ना जो बनने वाला है थोड़ा दिन में। और फ्रेंड्स अकेली ही करने वाली हूँ तो थोड़ा सा मुझे टाइम लग रहा है और वीडियो भी प्रॉपर मेरी नहीं डल पा रही है क्योंकि फ्रेंड्स मेरे पास नेट की थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है इस वजह से। तो देखिए और आगे आपको अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी। और ये देखिए मेरे ऐसे जैसे गांव में मतलब खेत जैसा नज़र आने लग गया है। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही है। आज का वीडियो अगर आपको मेरा थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। तो thank you, bye bye.